आज मैं आपके साथ एक ऐसी ट्रिक शेयर करूंगी जिसको फॉलो करके आप Multi-Layered piping बहुत आसानी से बना पाएंगे और इस तरीके से आप अपने प्लेन और प्रिंटेड सूट्स के ऊपर बिना लेस लगाए भी बहुत सुंदर डिज़ाइंस क्रिएट कर पाएंगे। तो इसके लिए मैंने ग्रीन और रेड कलर के दो अलग-अलग फैब्रिक्स लिए हैं और इस तरह से एक साथ इनको रखा है मैंने और एक एक इंच की पट्टियाँ मैंने काट ली हैं इसमें से। अब हमें एक डोरी लेनी है पाइपिंग बनाने के लिए। इस तरह की डोरी आपको किसी भी टेलरिंग वाली शॉप से बहुत आसानी से मिल जाएगी। बहुत बारीक वाली डोरी आपको यहाँ पर यूज़ नहीं करनी, मीडियम थिकनेस वाली डोरी हमें यहाँ पर यूज़ करनी है। और कपड़े की इस पट्टी के ऊपर हमें इस तरह से इस डोरी को रखना है और कपड़े को फोल्ड करना है और डोरी को कवर कर देना है। अब सिलाई मशीन से मैंने नॉर्मल प्रेसर फुट रिमूव कर दिया था और सिंगल प्रेसर फुट लगा दिया था इसके ऊपर। अब हमें डोरी के बिल्कुल साथ-साथ सिलाई लगानी है। ये देखिए, अब हमें दूसरे कलर वाली पट्टी के ऊपर इसी तरह से पाइपिंग को रख के कपड़ा फोल्ड करना है और ग्रीन वाली डोरी के बिल्कुल साथ हमें इसको रखना है और बिल्कुल साथ-साथ हमें सिलाई लगानी है। सिलाई हमें बहुत केयरफुली लगानी है और ध्यान रखना है कि दोनों पाइपिंग्स के बीच में बिल्कुल भी गैप ना पड़े। यहाँ पर मैं सिर्फ दो रंगों का इस्तेमाल करके dori piping वाला ये बॉर्डर बना रही हूँ, लेकिन आप चाहे तो कितने भी रंगों का इस्तेमाल करके ये बॉर्डर बना सकते हैं। ये देखिए, अब हमें फिर से ग्रीन वाला फैब्रिक लेना है और इस तरह से डोरी को इसके बीच में रखना है और दोबारा से इसको अटैच करना है यहाँ पे। बहुत ही इजी तरीका है, बस इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि, अ, इन डोरियों के बीच में ना आपस में बिल्कुल भी गैप ना आने पाए और बहुत केयरफुली सफाई से हमें सिलाई लगानी है। और ये डिज़ाइन आप सिंगल प्रेसर फुट से ही बना पाएंगे, नॉर्मल प्रेसर फुट से इतनी सफाई से ये डिज़ाइन बिल्कुल नहीं बन पाएगा। ये देखिए, थोड़ा क्लोज़अप करके भी मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ कि सिलाई किस तरीके से लगानी है और डोरी को हमें इस तरीके से कपड़े के ऊपर रख के फोल्ड करना है। और अगर आपको ये डिज़ाइन पार्टी वेयर सूट के लिए बनाना है तो आप थोड़े-थोड़े गैप पर गोल्डन कलर का फैब्रिक भी डाल सकते हैं इसके बीच में। ये देखिए, इस तरीके से जितनी मर्जी लेयर्स आप पाइपिंग की ऐड कर सकते हैं और जितना चाहे उतना चौड़ा बॉर्डर बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये बॉर्डर मैंने रेडी कर लिया है। अब सबसे पिछले वाला फैब्रिक छोड़ के बाकी सारे के सारे फैब्रिक्स को हमें इस तरह से काट के अलग कर देना है।
इससे इसकी मोटाई थोड़ी सी कम हो जाएगी और पीछे की तरफ फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। अब बाजू या ट्राउज़र के पौंचे वाले कपड़े को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है और बिल्कुल dori piping के साथ साथ रख के इसको अटैच करना है। ये देखिए, अब क्योंकि ये डिज़ाइन बहुत सिंपल है और इसमें कुछ एक्स्ट्रा लेसेस या मोती भी हमने नहीं लगाए हैं, तो बहुत ही सफाई से सिलाइयाँ लगाकर इसको रेडी करना होगा। तो ये देखिए कितना प्यारा बॉर्डर बनकर रेडी हुआ है और किसी एक्स्ट्रा लेस या मोती की भी ज़रूरत नहीं है, ये वैसे ही बहुत सुंदर लग रहा है। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा और इसी तरह के और वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल Knotty Stitches को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस रेगुलरली मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.